इस वीडियो में हम बात करेंगे SQL कमांड्स पर डिफरेंट कंस्ट्रेंट के बारे में। तो हमारे पास यहाँ पर टोटल सेवन कंस्ट्रेंट है जो कि हम SQL कमांड्स पर अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले not null, unique, primary key, foreign key, check, default और रेफरेंस कंस्ट्रेंट। तो सबसे पहला है not null constraint. Not null का मतलब है अगर हम किसी एट्रीब्यूट पे जे अप्लाई करते हैं नॉट नल तो उसकी वैल्यू नल नहीं हो सकती। जैसे एक table है, उसमें एम्प्लॉय table है, एम्प्लॉय आईडी है और एम्प्लॉय नेम है, ठीक है। अगर कोई एम्प्लॉय किसी कंपनी में काम करता है तो उसका कोई ना कोई नेम तो ज़रूर होगा, तो इस नेम की वैल्यू तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ होगी, तो इसको नल नहीं रख सकते। तो हम इस एम्प्लॉय नेम जो एट्रीब्यूट है इसको हम स्पेसिफाई कर सकते हैं नॉट नल, ठीक है। उसके बाद आता है यूनिक। तो एक ऐसा एट्रीब्यूट जिसकी वैल्यू यूनिक होगी उसको हम स्पेसिफाई करेंगे यूनिक। जैसे आपके पास फ़ोन नंबर है, ठीक है, हर एक कैंडिडेट एम्प्लॉय के लिए फ़ोन नंबर यूनिक होगा, तो इस एट्रीब्यूट को हम रख सकते हैं यूनिक। लेकिन यूनिक में एक बात है कि यूनिक की वैल्यू नल हो सकती है। आगे बात समझ में कि ये जो यूनिक है हमारे पास एट्रीब्यूट, उसकी वैल्यू अगर एग्जिस्ट करेगी तो हर एक के लिए अलग होगी, लेकिन अगर किसी के लिए नहीं है तो वो नल भी हो सकती है, ठीक है। तो फ़ोन नंबर किसी के पास ना भी हो तो इसलिए इसकी वैल्यू नल भी हो सकती है, ठीक है। नॉट नल में क्या है, नॉट नल में एट्रीब्यूट अगर नॉट नल है, मान लो हमने कंस्ट्रेंट लगाया है एट्रीब्यूट के ऊपर नॉट नल का, तो उस एट्रीब्यूट की वैल्यू सेम हो सकती है लेकिन नल नहीं हो सकती, ठीक है। लेकिन अगर कोई यूनिक है तो जिस एट्रीब्यूट पे यूनिक लगाया गया है कंस्ट्रेंट उसकी वैल्यू हर एक रिकॉर्ड के लिए अलग होगी, लेकिन उसकी वैल्यू नल हो सकती है, ठीक है। तो नल नॉट नल में वैल्यू सेम हो सकती है, नल नहीं हो सकती, और यूनिक में हर एक वैल्यू अलग अलग होगी और नल भी हो सकती है। अगला है PRIMARY KEY, ठीक है। तो PRIMARY KEY जो हमारे पास कंस्ट्रेंट है, अगर जैसे एम्प्लॉय आईडी है इसको हम बना देते हैं PRIMARY KEY, तो PRIMARY KEY में क्या होता है, एट्रीब्यूट की वैल्यू यूनिक भी होती है और नल भी नहीं होती, ठीक है। तो PRIMARY KEY में ये दोनों कंस्ट्रेंट आ जाते हैं, नॉट नल भी और यूनिक भी। फिर आता है FOREIGN KEY। FOREIGN KEY होता है कि अगर हमारे पास ये एम्प्लॉय table है और एक है डिपार्टमेंट table, ठीक है, यहाँ पर इसका एक एट्रीब्यूट आ गया डिपार्टमेंट आईडी, ठीक है, और ये डिपार्टमेंट table है, यहाँ पर भी एक है डिपार्टमेंट आईडी, ये यहाँ पर क्या है PRIMARY KEY, ठीक है, और ये जो यहाँ पर एट्रीब्यूट है एम्प्लॉय table में ये रेफर करेगा इसको, ठीक है, ये जो हमारे पास एम्प्लॉय table में डिपार्टमेंट आईडी एट्रीब्यूट है, ये रेफर कर रहा है डिपार्टमेंट table की PRIMARY KEY को, तो ये कहलाएगा FOREIGN KEY। मीन्स यहाँ पर ये कहलाएगा FOREIGN KEY जो दूसरे table की PRIMARY KEY को रेफर कर रहा है। फिर आता है चेक। चेक कंस्ट्रेंट होता है कि हम वैल्यूज चेक करते हैं कि जो हमने कंस्ट्रेंट रखा है वैसी वैल्यू है या नहीं। जैसे अगर कोई सैलरी है डिपार्टमेंट में किसी एम्प्लॉय की सैलरी, तो सैलरी हम कहते हैं ग्रेटर देन इक्वल्स टू 5000 के अगर कंपनी में एम्प्लॉय है उसकी सैलरी कम से कम 5000 तो होगी या उससे ज़्यादा होगी, तो उसके लिए लगा सकते हैं चेक। अगला आता है डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट का मतलब है अगर किसी हम एट्रीब्यूट की वैल्यू नहीं देते, नहीं देते, अगर हम उसको चाहते हैं कि उसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू आ जाए, जैसे स्टूडेंट है मार्क्स, ठीक है, अगर किसी स्टूडेंट ने मान लो physics, chemistry, mathematics, Hindi, English है, उसमें से, अ, स्टूडेंट ने 4 एग्ज़ाम दिए हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और इंग्लिश का एग्ज़ाम दिया है और हिंदी का नहीं दिया है, ठीक है, तो वहाँ पर हिंदी की वैल्यू, हिंदी के मार्क्स की वैल्यू नहीं आएगी, हम कहते हैं डिफ़ॉल्ट ये क्या आ जाए 0, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम डिफ़ॉल्ट एट्रीब्यूट लगा देंगे और इसकी वैल्यू कुछ नहीं डालेंगे तो अपने आप क्या असाइन हो जाएगी 0। और ये रेफरेंस कंस्ट्रेंट, इसको भी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है बात। तो ये हमारे पास 7 कंस्ट्रेंट हैं जो कि हम SQL कमांड पर अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन दबाएं, बेल आइकन को, ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।